यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हिंदी टॉपिक, जिसमें हिंदी की उपभाषा अर्थात बोलियाँ। हिंदी की उपभाषा पाँच हैं। पश्चिमी हिंदी पाँच, पूर्वी हिंदी तीन, बिहारी हिंदी तीन, पहाड़ी हिंदी तीन, राजस्थानी हिंदी चार, टोटल कुल हिंदी की अठारह बोलियाँ हैं। हिंदी उपभाषा एवं बोलियाँ। हिंदी उपभाषा, जिसमें पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत पाँच भाषाएँ आती हैं, शौरसेनी अपभ्रंश से ली गई हैं। इसमें बुंदेली, कन्नौजी, खड़ी बोली, ब्रज ब्रज भाषा, बांगरू या हरियाणवी। बोली क्षेत्र है बुंदेली का छतरपुर, कन्नौजी का कन्नौज, खड़ी बोली बिजनौर, मेरठ, सहारनपुर में बोली जाती है। ब्रज भाषा मथुरा, आगरा, रोहतक। पूर्वी हिंदी, इसके अंतर्गत अर्धमागधी अपभ्रंश ली गई, इसमें तीन बोलियाँ आती है। अवधी ये लखनऊ में बोली जाती है, बघेली रीवा क्षेत्र है और छत्तीसगढ़ी रायपुर में बोली जाती है। नेक्स्ट है तीसरा, तीसरी, इसमें बिहारी हिंदी आती है, इसके अंतर्गत मगध अपभ्रंश ली गई, मगधी अपभ्रंश ली गई है, इसमें तीन बोलियाँ हैं। मगही ये गया अर्थात बिहार में बोली जाती है मगही। मैथिली दरभंगा ये भी बिहार में बोली जाती है, दरभंगा बिहार का जिला है। भोजपुरी ये बलिया में बोली जाती है, आजमगढ़, मऊ, बलिया सभी आते हैं इसके अंतर्गत। पहाड़ी हिंदी इसके अंतर्गत शौरसेनी अपभ्रंश ली गई, ये प्रभावित तीन इसमें हिंदी है, जिसमें फुलोई जैसे कल्लू ये हिमाचल प्रदेश में बोली जाती है। गढ़वाली ये टिहरी गढ़वाल में बोली जाती है। कुमाऊनी अल्मोड़ा नैनीताल में बोली जाती है। पांचवी है राजस्थानी हिंदी, ये फिर शौरसेनी अपभ्रंश से प्रभावित है, इसमें चार बोलियां हैं। जयपुरी ये जयपुर में बोली जाती है, मालवी उज्जैन में, मारवाड़ी जोधपुर बीकानेर, मेवाती मेवात में बोली जाती है। इसके बाद हम चलेंगे साहित्य, हिंदी साहित्य के काव्य कालों का विभाजन। सर्वप्रथम रामचंद्र शुक्ल के अनुसार महाकाव्य काल चार इसमें है, जिसमें आदिकाल 1050 से 1375 ईस्वी तक चला, भक्ति काल 1375 से 1700 ईस्वी तक, रीति काल 1700 ईस्वी से उन्नीस सौ ईस्वी तक और आधुनिक काल उन्नीस सौ ईस्वी से अब तक चल ही रहा है।
नेक्स्ट है भक्ति काल। भक्ति काल के अंतर्गत दो शाखाएँ भक्ति काल बट गया, एक निर्गुण भक्ति शाखा और एक सगुण भक्ति शाखा। सर्वप्रथम निर्गुण भक्ति शाखा देखेंगे तो इसके अंतर्गत कवि हैं ज्ञानाश्रयी शाखा के कबीरदास हैं, प्रेमा शाखा के जायसी हैं और सगुण भक्ति शाखा के अंतर्गत आ जाएँगे तो राम भक्ति शाखा, इसमें तुलसीदास आ जाएँगे और कृष्ण भक्ति शाखा के सूरदास जी आ जाएँगे, सूरदास जी आ जाएँगे। रीति काल के अनुसार ये भी दो भागों में बांटा गया कि रीतिबद्ध अर्थात इसके चिंतामणि और रीति मुक्त धनानंद। नेक्स्ट आदिकाल से वीर वीरगाथा काल की प्रमुख रचना तथा उनके लेखकों के नाम। सर्वप्रथम रचना एंड लेखक खुमान रासो दलपति विजय द्वारा रचित अर्थात लिखित किया गया है, लिखित गया है। हमीर रासो शंकरधर, पृथ्वीराज रासो चंद्रबदाई चंद्रबदाई, संदेश रासक अब्दुल रहमान, भविष्य सत्य कहा जाता धनपाल, जय मयंक जस चंद्रिका मधुकर भट्ट का, बिसल देव रासो नरपति नहल का है, परमाल रासो जगनिक कीर्तिलता विद्यापति द्वारा रचित है अर्थात लिखित गया है। मृगावती कुतवन की रचना है। भक्ति काल अर्थात पूर्व मध्यकाल की प्रमुख रचना तथा उनके लेखकों के नाम। इसमें रचना साखी की रचना हमारे कबीरदास जी और बीजक कबीरदास जी, शबद कबीरदास, रमैनी कबीरदास, पद्मावत मलिक मोहम्मद जैसी द्वारा, अखरावट जायसी, आखिरी कलाम जायसी, चित्ररेखा जायसी, सुरसागर सूरदास जी, नागलीला इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन, ये सूरदास जी की रचना नागलीला, गोवर्धन लीला सूरदास, सुरसावली सूरदास, सुरसागर भी एक है सूरदास का, साहित्य लारी भी सूरदास का, ब्रह्मगीत भी सूरदास जी का है और सुरपचसी सुरपचीसी ये भी सूरदास जी का है। इसके बाद आएंगे तुलसीदास जी। तुलसीदास जी की रचनाएं विनय पत्रिका, विनय पत्रिका है, कवितावली है, गीतावली, दोहावली, राम लला नहुच, जानकी मंगल, पार्वती मंगल, वैराग संपादनी, वैरव रामायण, ये सब तुलसीदास जी की रचनाएं हैं।
रीतकाल अर्थात उत्तर मध्यकाल की प्रमुख रचना तथा उनके लेखकों के नाम। रीतिकाल के रामचंद्रिका केशव द्वारा, कवि प्रिया केशवदास, रसिक प्रिया केशवदास, रत्न रत्नावनी केशवदास, विज्ञान गीता केशवदास, जहांगीर जस चंद्रिका केशवदास, सतसई बिहारी, शिवराज भूषण, कवि कविवर भूषण की रचना है। इसके बाद शिव शौर्य भूषण की रचना हजारा भूषण की है। शिवा वावनी भूषण की, छत्रसाल दशक भूषण की रचना, कवि कुल कल्पतरु कवि कुल कल्पतरु आचार्य चिंतामणि की रचना। इनकी रचना है छंद विचार पिंगल और श्रृंगार मंजरी, रस मंजरी रस मंजरी और रास पंचाध्यायी नंददास की, इश्कनामा बोधा की, रस रहस्य कुलपति मिश्र की है और रसार्थ सुखदेव मिश्र की, सुदामा चरित नरोत्तम दास की रचना है, नंद नाटक रहीम दास की है, रास पंचाध्यायी रहीम दास जी की कीर्ति अर्थात रचना है। श्रृंगार सोरठा रहीमन दास, प्रेम वाटिका रसखान, सुजान रसखान रसखान की रचना, रसराज मतीराम की रचना अर्थात लेखक हैं ललित ललाम मतीराम, रामविलास देव की रचना, सुजान विनोद देव की रचना, अष्टाधाम देव और भाल विशाल देव की रचना, मंगालहरी पद्माकर की रचना है। श्रांत पथिक श्रीधर पाठक, एकांतवासी योगी श्रीधर पाठक की, कश्मीर सुषमा श्रीधर पाठक की, वनाष्क श्रीधर पाठक, कृपानंद धनानंद की है और सुजान सागर ये भी धनानंद की है।
आधुनिक काल अर्थात गद्य काल की प्रमुख रचना तथा उनके लेखकों के नाम। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन इसमें से आना ही आना निश्चित हंड्रेड परसेंट है। रेणुका, रामधारी सिंह दिनकर, हुंकार, कुरुक्षेत्र, उर्वशी, रसीम रथी, रसवंती, हारे को हरिराम, परशुराम की प्रतीक्षा, नील कुसुम और बापू, ये सभी रचनाएँ रामधारी सिंह दिनकर की रचनाएँ हैं। आँगन के पार द्वार सच्चिदानंद हीरानंद वत्सायन अज्ञेय की रचना है। <coughs> महावृक्ष के नीचे अज्ञेय की रचना है। भग्नदूत कोई सच्चिदानंद हीरानंद वत्सायन अज्ञेय की रचना है। कितनी नावों में कितनी बार अज्ञेय की। रक्त चंदन नरेंद्र शर्मा, कनुप्रिया धर्मवीर भारती, अंदाज ठंडा लोहा, ठेले पर हिमालय, ये सभी रचनाएँ धर्मवीर भारती की है। चित्तौड़ की चिता राजकुमार वर्मा, अंजलि, अली साफ, अभिशाप, निशीद, जौहर, ये सभी रचनाएँ रामकुमार वर्मा की है। हिम किरीटिन माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है। हिम तरंगिनी, माता, साहित्य देवता, कृष्णार्जुन युद्ध, कृष्णार्जुन युद्ध, ये सभी माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है। उसके बाद जलियांवाला बाग सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना है। त्रिधारा, मुकुल, बिखरे मोती, सीधे साधे चित्र, मेरा नया बचपन, झांसी की रानी, ये सभी रचनाएँ सुभद्रा कुमारी चौहान जी की हैं। नेक्स्ट है मधुशाला, हरिवंश राय बच्चन की रचना मधुबाला, मधु कलश, ये सभी हरिवंश राय बच्चन की रचनाएँ हैं। नेक्स्ट है तेरा हार, हरिवंश राय बच्चन की रचना निशा निमंत्रण, क्या भूलूं क्या याद करूँ, ये सभी हरिवंश राय बच्चन की रचना है। सतरंगे पंखों वाली नागार्जुन की रचना, फूल नहीं रंग बोलते हैं केदारनाथ अग्रवाल की रचना है। सूर्य, ये भी केदारनाथ अग्रवाल की रचना है। उस जनपद का कवि हूँ त्रिलोचन की रचना है। धरती, ये भी त्रिलोचन की है। उम्मीद का दूसरा नाम उम्मीद का दूसरा नाम, उम्मीद का दूसरा नाम अशोक वाजपेयी की रचना है। समय के पास समय और विकच्छा, कभी कभार, फिलहाल, ये सभी अशोक जी की, अशोक वाजपेयी जी की रचनाएँ हैं। नेक्स्ट है विभिन्न कालखंडों का नामकरण। विभिन्न कालखंडों का नामकरण, जिसमें सर्वप्रथम आदिकाल, प्रारंभिक काल, इसे मिश्र बंधु कवि हैं। वीर गाथा काल रामचंद्र शुक्ल, बीजपन काल महावीर प्रसाद द्विवेदी, चारण काल डॉक्टर रामकुमार वर्मा, जॉर्ज ग्रियर्सन, आदिकाल हजारी प्रसाद द्विवेदी, सिद्धांत मत काल राहुल सांकृत्यायन, यह अपने ही क्षेत्र के थे, अर्थात आजमगढ़। भक्ति काल नाम और कवि का नाम। भक्ति काल रामचंद्र शुक्ल, स्वर्ण काल जॉर्ज ग्रियर्सन और लोक जागरण काल हजारी प्रसाद द्विवेदी। उसके बाद रीति काल, रीति काल के अलंकृत काल कवि का नाम मिश्र बंधु, रीति काल रामचंद्र शुक्ल, श्रृंगार काल विश्वनाथ मिश्र और कलाकाल रमाशंकर शुक्ल रसाल, बड़ा गजब नाम है। आधुनिक काल कवि का नाम, आधुनिक काल गणपति चंद्रगुप्त, वर्तमान काल मिश्र बंधु, गद्य काल रामचंद्र शुक्ल। यहीं पर हमारा टॉपिक समाप्त होता है। जय हिंद।